नमस्कार दोस्तों मैं अंकित वर्मा एक बार फिर से स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल अंकित वर्मा और एच्पी नॉटिफिकेशन में तो दोस्तों जैसा कि आप थमनेल पे देखे चुके हैं कि हिमाचल प्रदेश टाप सेलेक्शन कमिशन हमेर पोर दुआरा जो है नॉटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके तो चली दोस्तों वीडियो को जो है शुरू करते हैं ले चलता हूँ आपको फर्स नॉटिफिकेशन पर तो देख सकते हैं पहले ज्मा पहले जो नॉकिफिकेशन है आपकी 26 inm फेज की ये नॉकिकेशन है तो तेरा सो बत्तर candidate की जो है ये list है आप चेक कर सकते हैं HBK SSE की website पर आपको rejection list में ये list जो है देखने को मिल जाएगी post code R73 के लिए जो है rejection list जो है हमीरपुर चाइन बोर्ड दौरा जो है जारी की गई है fees not received के कारण जो है इस post code के ये candidate तेरा सो बत्तर candidate के जो है वो form reject किये गए है next जो notification है दोस्तों आपकी वो है post code R69 के लिए जो कि आपका designer post code R69 की जो है rejection list जो है जारी की गई है तो इसकी भी fees not received के कारण जो है 273 candidate की form जो है वो reject की गई है तो आप चेक कर सकते हैं 6 page की ये notification है तो rejection list में आपको ये HPSRC के website पर मिलेगी तो तेसरी जो notification है आपकी आप देख सकते हैं post code R63 के लिए है ये उन candidate की list है जिने जो है वो तीन दिन के अंदर जो है हिमाचल प्रदेश टाफ सेलेक्शन कमिशन हमीरपुर की email पर जो है आपना 10th plus 2 और bonafide हमाचल का जो है वो document ये submit करवाने हैं नहीं तो इनके ये form भी reject कर दिये जाएंगे next year notification है आपकी चौथी notification वो आपकी post code R63 के लिए जो है वो list जारी की गई है तो 27 candidate की ये list है इसमें भी बताया गया है कि तीन दिन के अंदर अपना 10th plus 2 और bonafide हमाचली का certificate जो है HPSSC email की website पर इन candidate को जो है तीन दिन के अंदर भीजना होगा नहीं तो इनके form भी reject कर दिये जाएंगे तो दोस्तों ये थी आज की अभी की हमीरपुर की और से चार नई notification अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगे हो तो like जरूर करें और दोस्तों के साथ share जरूर करें ताकि उन तक ये वीडियो पहुंच सके धन्याबाद जैहिन जैबाद